देश भर के jain समाज के लिए 18 फरवरी 2024 का दिन कभी नहीं भूल पाने वाला होगा। वर्तमान के वर्धमान कहलाने वाले संत आचार्य विद्यासागर महाराज ने 18 फरवरी 2024 को समाधि लेते हुए 3 दिन के उपवास के बाद अपने शरीर को त्याग दिया। शनिवार रविवार की दरमियानी रात उन्होंने अंतिम सांस ली। देह त्यागने से पहले उन्होंने अखंड मौन धारण कर लिया था। उनके निधन की खबर सुनते ही jain समाज के लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आखिर कौन थे विद्यासागर महाराज और कैसे बने सबसे बड़े संत, जिनके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं बहुत बड़े भक्त। आपको बता दें कि अश्विन शरद पूर्णिमा संवत 2003 तदनुसार 10 अक्टूबर 1946 को कर्नाटक प्रांत के बेलग्राम जिले के सुप्रसिद्ध सदलगमा ग्राम में एक बच्चे का जन्म हुआ। मलप्पा पारसप्पा अष्टंगे और श्रीमती जी के घर जन्मे इस बालक का नाम विद्याधर रखा गया। धार्मिक विचारों से ओतप्रोत संवेदनशील सहिष्णु मलप्पा जी नित्य जिनेन्द्र दर्शन एवं पूजन के पश्चात ही भोजन ग्रहण करते थे। साधु सत्संगति करने से परिवार में संयम, अनुशासन, रीति नीति की चर्या का ही परिपालन होता था। यही वजह है कि विद्याधर भी अपने माता पिता की तरह अनुशासित रहे और धार्मिक माहौल से प्रेरित होने लगे। विद्याधर का बाल्यकाल घर और गांव वालों के मन को जीतने वाली आश्चर्यकारी घटनाओं से भरा रहा। खेलने कूदने की उम्र में वो माता पिता के साथ मंदिर जाते थे। धर्म प्रवचन सुनना, शुद्ध सात्विक आहार करना, मुनि आज्ञा से संस्कृत के कठिन सूत्र और पदों को कंठस्थ करना उनके जीवन का हिस्सा था। उनकी यही आदतें उनको अध्यात्म मार्ग पर चलने का संकेत दे रही थीं। पढ़ाई हो या घर के काम, सभी को अनुशासित और क्रमबद्ध तौर तरीकों पर पूरा करके ही वो संतुष्ट होते थे। बचपन से ही मुनिचर्या को देखने, उसे स्वयं आचरित करने की भावना से ही बावड़ी में स्नान के बाद पानी में तैरने के बहाने आसन और ध्यान में बैठ जाते थे। मंदिर में विराजित मूर्ति के दर्शन के समय उसमें छिपी विराटता को जानने का प्रयास करते थे। उनके दृढ़ निश्चय और संकल्पवान होने का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता था कि एक बार उन्हें बिच्छू ने काट लिया, लेकिन असहनीय दर्द होने पर भी वो रोए नहीं, बल्कि उसे नज़रअंदाज कर दिया। इतना ही नहीं, पीड़ा सहते हुए उन्होंने अपनी दिनचर्या में शामिल धार्मिक चर्या के साथ ही सभी काम वैसे किए जैसे वो हर दिन नियम से करते थे। गांव की पाठशाला में मातृभाषा कन्नड़ में पढ़ाई शुरू की और पास के ही गांव बेटकीहाल में हाई स्कूल की 9वीं कक्षा तक अध्ययन पूर्ण किया। चाहे गणित के सूत्र हों या भूगोल के नक्शे, पल भर में कड़ी मेहनत और लगन से उसे पूरा कर लेते थे। शिक्षा को संस्कार और चरित्र की आधारशिला माना और गुरुकुल व्यवस्था अनुसार शिक्षा ग्रहण की। इसी तरह वो आज भी गुरु शिष्य परंपरा के विकास में हमेशा सहयोग दे रहे हैं। चलिए आपको बताती हैं विद्याधर से आचार्य श्री vidyasagar ji maharaj तक का सफर कैसे तय किया। त्याग, तपस्या और कठिन साधना के मार्ग पर चलते हुए आचार्य श्री ने महज 22 साल की उम्र में 30 जून 1968 को अजमेर में आचार्य ज्ञान सागर महाराज ने मुनि दीक्षा ली। गुरुवर ने उन्हें विद्याधर से मुनि विद्यासागर की उपाधि दी। 22 नवंबर 1972 को अजमेर में गुरुवर ने आचार्य की उपाधि देकर उन्हें मुनि विद्यासागर से आचार्य विद्यासागर का दर्जा दिया। गृह त्याग के बाद से ठंड, बरसात और गर्मी से विचलित हुए बिना आचार्य श्री ने कठिन तप किया। उनका त्याग, तपस्या और तपोबल ही था कि जैन समुदाय नहीं बल्कि पूरी दुनिया उनके आगे नतमस्तक है। आपको बता दें कि संत विद्यासागर जी ने 17 फरवरी शनिवार यानी माघ शुक्ल अष्टमी को पर्वराज के अंतर्गत उत्तम सत्य धर्म के दिन रात्रि 2:35 बजे ब्रह्मलीन हुए। राष्ट्रहित चिंतक गुरुदेव विद्यासागर जी ने विधिवत संलेखना बुद्धिपूर्वक धारण कर ली थी। उन्होंने पूर्ण जागृत अवस्था में आचार्य पद का त्याग किया। 3 दिन के उपवास के बाद आहार और संग का प्रत्याख्यान कर दिया था। प्रत्याख्यान व प्रायश्चित देना बंद कर दिया था और मौन धारण कर लिया था। आचार्य ने 6 फरवरी को शौच से लौटने के बाद मुनिराजों को अलग भेज दिया। इसके बाद निर्यापक श्रमण मुनिश्री योग सागर जी से चर्चा करते हुए संघ संबंधी कार्य से छुट्टी ले ली। उसी दिन आचार्य पद का त्याग कर दिया। आचार्य पद के लिए प्रथम मुनि शिष्य निर्यापक श्रमण मुनि जी उन्होंने आचार्य पद के लिए अपने शिष्य मुनि श्री समय सागर जी महाराज को योग समझा। उन्हें आचार्य पद दिए जाने की घोषणा भी कर दी, जिसकी विधिवत जानकारी 19 फरवरी को दी जाएगी।